हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में बताऊंगा, आपने तो फेसबुक पर इस प्रकार की ai image देखे होंगे दोस्तों। आप भी सोचते हो कि इस प्रकार की इमेज को कैसे create करते हैं, कैसे बनाते हैं दोस्तों, क्योंकि हमको prompt लिखना नहीं आता है दोस्तों। जब अच्छे से prompt नहीं लिखोगे तो इस प्रकार की image create नहीं कर सकते। आज इस वीडियो में यही देखेंगे दोस्तों, कोई भी ai image का prompt कैसे हम निकाल सकते हैं, कैसे पता कर सकते हैं और उसी टाइप का इमेज हम उस prompt से कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल की घंटी को दबा देना ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक पहुँच सके। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले ये जानेंगे कि किसी भी इमेज का prompt कैसे निकालते हैं, कैसे पता कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ टाइप कर देना है दोस्तों image to prompt. तो चलिए हम लिख लेते हैं image to prompt. बस इतना लिखा सर्च कर देना। जैसे ही image to prompt लिखोगे दोस्तों पहला नंबर का वेबसाइट आ जाएगा। यहाँ देखिए दोस्तों image to prompt dot com, इस पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। इस वेबसाइट पर क्लिक करके ओपन कर लेना है दोस्तों। जैसे ही आप ओपन करोगे इसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। कोई भी इमेज का हमको prompt पता करना है तो उस इमेज को यहाँ अपलोड करना पड़ेगा। इस वेबसाइट में दोस्तों अपने जीमेल आईडी के द्वारा लॉगिन कर लेना। मैं ऑलरेडी लॉगिन कर लिया हूँ, तो आप लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ देखिए दोस्तों, जिस भी इमेज को बनाना चाहते हो उसको अपलोड कर देना है। तो चलिए मैं कोई एक इमेज अपलोड कर लेता हूँ। अपलोड करने के बाद यहाँ देखिए दोस्तों कुछ वेट करना है। कुछ वेट करने के बाद ये इमेज अपलोड हो गया है। मैं इसी प्रकार का इमेज बनाना चाहता हूँ, उसके लिए सबसे पहले उस इमेज को अपलोड कर देना है इस वेबसाइट में। अपलोड करने के बाद यहाँ वेबसाइट अपने आप इसका prompt दे देगा हमको, इसको कॉपी कर लेना है। तो चलिए हम कॉपी कर लेते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन को कॉपी बस करना है। यहाँ देखिए डिस्क्रिप्शन दिखाई दे रहा है, आल टेक्स्ट, उसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद बैक आ जाना है दोस्तों। बैक आने के बाद प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ बिंग, बिंग लिख लेना है, बस बिंग लिख लेना है। बिंग लिखोगे दोस्तों तो यहाँ देखिए Bing chat with AI, इसको डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। तो मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया हूँ दोस्तों, तो डायरेक्ट ओपन करते हैं। और जैसे ही आप बिंग ऐप्स को ओपन करोगे इसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। आप इस ऐप्स में अपना जीमेल आईडी के द्वारा लॉगिन कर लेना है। मैं पहले से ही लॉगिन कर लिया हूँ। लॉगिन कैसे करना है दोस्तों, बहुत लोग को लॉगिन करना नहीं आता है, तो आप, तो आप मेरा, तो आप लॉगिन कैसे, तो आप मेरे पिछले वीडियो में, आप मेरे पिछली, आप मेरे इस चैनल में वीडियो मिल जाएगा दोस्तों। तो कि बिंग ऐप्स में लॉगिन कैसे करना है, अपना अकाउंट कैसे बनाना है, उस वीडियो को देख के बहुत आसानी तरीके से बिंग ऐप्स में लॉगिन कर सकते हैं, अकाउंट बना सकते हो। उस जैसे ही लॉगिन करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ देखिए इमेज क्रिएटर, इस पर क्लिक कर देना। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे दोस्तों इसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। तो चलिए कुछ वेट कर लेते हैं। बाद कॉपी किए हो उसको पेस्ट कर देना है यहाँ पर। यहाँ पेस्ट करने के बाद क्रिएट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्रिएट पर क्लिक करोगे दोस्तों कुछ वेट कर लेना है। वेट करने के बाद बहुत ही आसानी तरीके से उसी प्रकार का मिलता जुलता इमेज आपको create करके दे देगा। यहाँ देखिए दोस्तों उसी प्रकार का इमेज हमारे सामने आ गया है जो मिलता जुलता है। यहाँ देखिए, ये देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार का। और इसको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड करने के लिए यहाँ तीन बिंदु पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। डाउनलोड करना चाहते हो उसको डाउनलोड कर लेना है। इस प्रकार से दोस्तों आप भी किसी भी ai image को अगर prompt लिखना नहीं आता है तो बहुत ही आसानी तरीके से जनरेट कर सकते हो। बस इतना ही दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना और नीचे कमेंट करके बताना ये वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।